तो चलिए शुरू करते हैं equivalent weight of acids, bases, salts and reducing agents और oxidizing agents. चलिए और उसकी कुछ प्रॉब्लम्स को भी हम सॉल्व करेंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है concept of equivalent weight. Equivalent weight एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और 11th क्लास के अंदर इससे रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और 12th क्लास में भी जब हम नॉर्मेलिटी वगैरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं तब भी हमें इक्विवेलेंट वेट का कॉन्सेप्ट अप्लाई करना होता है। तो इक्विवेलेंट वेट के बारे में बड़ी प्रॉब्लम जो है वो मची हुई है बच्चों के अंदर। तो चलिए देखते हैं कि इक्विवेलेंट वेट आखिरकार है क्या। <coughs> Equivalent weight of an element, सबसे पहले हम बात करेंगे किसी एलिमेंट के इक्विवेलेंट वेट की। तो बेटा इक्विवेलेंट वेट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को समझते हैं। A number which denotes the number of parts by weight of the elements required to combine with or displace 8 parts by weight of oxygen, 1.008 parts by weight of hydrogen और 35.46 parts by weight of chlorine और 1 equivalent weight of any other element. तो बेटा देखो, बड़ी सीधी सी बात है, बड़ी सिंपल सी चीज है। सपोज करो कि मेरी, मेरी एक क्लास है, ठीक है, उस क्लास के अंदर मेरे पास 30 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उस क्लास के अंदर 30 बच्चे हैं, उनका मैंने एक टेस्ट लिया, ठीक है, 10 मार्क्स का टेस्ट लिया मैंने, 10 मार्क्स का एक मैंने ले लिया उनका टेस्ट, ओके। अब 10 मार्क्स में से एक बच्चा ऐसा है जिसके 10 में से 7 मार्क्स आए हैं, ठीक है, एक बच्चा ऐसा है जिसके 10 में से 7 मार्क्स आए हैं। तो अगर उस बच्चे को बाहर निकाल दिया जाए और उसकी जगह दूसरा बच्चा बाहर से एंटर करवाया जाए, तो अगर मैं अपनी क्लास के एवरेज मार्क्स में कोई भी फेरबदल नहीं चाहता हूं तो ये जरूरी है कि जो बच्चा आ रहा है उसके भी 7 मार्क्स ही हों 10 में से, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो इट मीन्स कि ये जो बच्चा मैं एंटर करवा रहा हूं ये उस बच्चे के इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है कि अगर मैं, अ, ऑक्सीजन को रिप्लेस कर रहा हूं, ठीक है, अगर मैं ऑक्सीजन को रिप्लेस कर रहा हूं तो उसके <coughs> अ, तो उसके, अ, बराबर का वेट जो है उसकी जगह पर आना चाहिए। और अगर मैं हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रहा हूं तो इतने ग्राम को रिप्लेस करने के लिए कितना मेरे को और एलिमेंट ऐड करना पड़ेगा। और अगर मैं क्लोरीन को रिप्लेस कर रहा हूं तो क्लोरीन का मास होता है 35.46, तो उसके 35.46 के पार्ट्स के बराबर ही मेरे को कुछ ना कुछ इसमें ऐड करना पड़ेगा ताकि कोई भी तरह का, किसी भी तरह का फेरबदल यहां पर ना आ सके, ठीक है। तो इसे बोलते हैं equivalent weight. Okay, this is called equivalent weight. I hope कि आपको क्लैरिटी हो चुकी होगी इसके कॉन्सेप्ट की। तो अगर मैं बात करूं एलिमेंट का इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालते हैं, तो बच्चे उसका जो फॉर्मूला है वो बेहद खास है, बेहद इंपॉर्टेंट है।
और बड़ा आसान है, आसान सा फॉर्मूला है। और वो फॉर्मूला क्या कहता है? वो कहता है कि equivalent weight of an element is equal to atomic weight of the element upon its valency. जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैंने बात की थी ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन का जो बच्चे इक्विवेलेंट वेट है वो कैसे निकलेगा? ऑक्सीजन का एटॉमिक वेट होता है 16, ठीक है, और उसकी वैलेंसी होती है 2। तो जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो मेरे पास आएगा 8। तो ऑक्सीजन का इक्विवेलेंट वेट 8 है, इसीलिए वो 8 पार्ट्स की बात कर रहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इक्विवेलेंट वेट ऑफ ऑक्सीजन अभी मैंने आपको निकाल के दिखाया कि equivalent weight, atomic weight of oxygen upon valency of oxygen, जो कि है 16 अपॉन 2, तो ये मेरे पास कितना जाएगा 8। तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ एलिमेंट इस प्रकार से निकालते हैं। Equivalent weight of ion, second है मेरे पास एटम के बाद ion. Equivalent weight of ion, अब आपको पता है कि आयन क्या होता है। आयन वो होता है जिसके ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज हो, राइट, पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज हो। तो उसमें हम क्या करते हैं, आयोनिक वेट लेते हैं और उसको डिवाइड कर देते हैं उसकी वैलेंसी के साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास है आयन और उसका इक्विवेलेंट वेट मैं आपको बताता हूं। मेरे पास ऐसे सल्फेट आयन, सल्फेट आयन में क्या होता है, SO4 सिंगल माइनस टू, ठीक है, this is the formula for sulphate ion. तो अगर मैं इसका मॉलिक्यूलर मास निकालूं तो मॉलिक्यूलर मास मेरे पास निकल करके आएगा 96, क्योंकि सल्फर का मास होता है 32 और ऑक्सीजन का मास होता है 16, तो ये टोटल प्लस करने पर मेरे पास 96 आ जाएगा, ठीक है। तो 96 इज द आयोनिक वेट। तो आयोनिक वेट को मैं डिवाइड करूंगा किससे, उसकी वैलेंसी से। सबको पता है कि सल्फेट आयन की वैलेंसी होती है 2, तो 2 से जब मैं डिवाइड करूंगा तो इट विल बिकम 48। तो this is the equivalent weight of ions. अब मैं आपको एक और एग्जांपल बताता हूं, बाइकार्बोनेट आयन, इसमें वैलेंसी 1 होती है। इसका सबसे पहले हम एटॉमिक मास देख लेते हैं कि इसका एटॉमिक मास मतलब इसका आयोनिक मास कितना बन रहा है, वो बन रहा है 61। ओके, हाइड्रोजन का 1, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 48, टोटल हो गया 61। तो 61 को जब आप बेटा डिवाइड करोगे 1 के साथ, इसकी वैलेंसी 1 होती है, तो it will be equal to 61, तो वो वैसा का वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप आ, किसी आयन का वेट निकाल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात इसमें नहीं है। नेक्स्ट है equivalent weight of an acid. तो बच्चे एसिड का जब आप इक्विवेलेंट वेट निकालते हो तो आपको एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना होगा बेसिसिटी का, ठीक है। तो इसमें हमारे पास जो फॉर्मूला निकल करके आता है वो है कि molecular weight of acid divided by its basicity. तो अब ये बेसिसिटी क्या चीज होती है, आपको पता है कि कोई भी एसिड पानी में जाने के बाद H पॉजिटिव रिलीज करता है। कोई भी एसिड पानी में जाने के बाद H पॉजिटिव रिलीज करता है और वो कितने H पॉजिटिव रिलीज करेगा, that is equal to the basicity. तो अगर मैं बात करूं HCl की, तो HCl वाटर में जाने के बाद एक ही H पॉजिटिव रिलीज करेगा, तो इसकी बेसिसिटी हुई वन। तो इसमें इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो है 36.5, इसको डिवाइड करेंगे वन के साथ, the answer is similar to three sixty, three six point five. Next है मेरे पास H two S O four. H two S O four की जो बेसिसिटी है वो दो है, क्योंकि इसके अंदर दो हाइड्रोजन्स जो है वो आयोनाइज हो जाते हैं। तो अगर मैं इसकी बात करूंगा तो ये बन जाएगा 98 upon two, it is equal to forty six, sorry forty nine. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से अगर मैं आगे बढ़ता हूं तो मेरे पास H three P O two, H three P O three, H three P O four के भी निकल करके आएंगे। इन तीनों में बेसिसिटी थ्री है। ठीक है, तो इसका मास अपॉन वन, इसका मास अपॉन टू और इसका मास अपॉन थ्री। ठीक है, क्योंकि बेसिसिटी वन है H three P O two की, बेसिसिटी टू है H three P O three की और बेसिसिटी थ्री है H three P O four की। तो जितनी जिसकी बेसिसिटी होगी उससे हम इसको डिवाइड करते जाएंगे और आप अपना आंसर निकाल सकते हैं। बेसिसिटी क्या होती है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। Basicity is based upon the structure. जितने एसिड के अंदर OH होंगे उतने ही हाई हाइड्रोजन रिलीज हो सकते हैं। ठीक है, the number of replaceable hydrogen atoms of an acid molecule. किसी एसिड मॉलिक्यूल के अंदर कितने रिप्लेसेबल हाइड्रोजन एटम्स हैं, that is called the valency. Okay, for example कि आपको ये सारा कुछ मैंने दिखाया है अभी। आगे बढ़ते हैं, इक्विवेलेंट वेट ऑफ बेसेस। तो बेटा बेस का जो इक्विवेलेंट वेट होता है वो एसिडिटी के साथ डिपेंड करेगा, क्योंकि एसिडिटी का मतलब बिल्कुल बेस की बेसिसिटी की तरह ही है। बेसिसिटी में हम काउंट करते हैं कि कितने H पॉजिटिव रिप्लेसेबल हैं और यहां पर हम OH नेगेटिव को मतलब हाइड्रोक्साइड आयन को कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो जैसे कि मेरे पास है basicity, molecular weight of a base upon acidity of a base. Acidity का मतलब number of replaceable OH negatives. तो यहां पर मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं, NaOH। अगर मैं NaOH को वाटर में डिसॉल्व करता हूं तो मेरे पास एक OH नेगेटिव आएगा और एक OH नेगेटिव से अगर मैं इसका मास, मॉलिक्यूलर मास डिवाइड करूं जो कि 40 है, 40 को 1 से डिवाइड करूंगा तो आंसर विल बी 40। और अगर मैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करूं तो इसमें 2 OH नेगेटिव जो है वो रिलीज होंगे और दो OH नेगेटिव जब रिलीज होंगे तो बेटा इसके मास को मैं डिवाइड करूंगा 2 से। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जो मॉलिक्यूलर मास है उसको आप 2 से डिवाइड कर दीजिए। सिमिलरली एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के अंदर 3 OH नेगेटिव रिलीज होने की आशा है तो इसको आप 3 से डिवाइड कर सकते हो। ठीक है, तो इसी तरह से आपको एसिडिटी के साथ इसको सॉल्व करना है। Acidity is the number of OH groups in a base जो कि रिप्लेसेबल हो।
आगे है बेटा हमारे पास इक्विवेलेंट वेट ऑफ सॉल्ट। तो सॉल्ट जो है वो हमेशा आयन से मिलकर बनता है बेटा, आयन से। वो आयन कैटाइन और एनाइन हो सकते हैं। तो equivalent weight of salt is equal to formula weight of the salt divided by total charge of cation या एनायन। दोनों में से किसी एक का चार्ज आप ले सकते हो क्योंकि दोनों के ऊपर बराबर ही चार्ज होता है, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए, मेरे पास है NaCl, तो इसमें Na पॉजिटिव होगा, ठीक है। आपको पता है कि Na के ऊपर कौन सा चार्ज होगा, वन पॉजिटिव, और Cl के ऊपर होगा वन नेगेटिव, ओके। तो इस चार्ज की वजह से अब हम क्या करेंगे, इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो कितना होता है बेटा, 58.5। तो उसको मैं डिवाइड करूंगा कैटाइन के चार्ज के साथ या फिर एनाइन के चार्ज के साथ, तो सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड लेना होता है। तो यहां पर आ जाएगा वन, क्योंकि वन ही पॉजिटिव है और वन ही नेगेटिव है, तो वन से डिवाइड करने पर I will get the same answer. Similarly Na2CO3, इसके अंदर बेटा हमारे पास जो प्लस चार्ज है यहां पर, ठीक है, तो जो प्लस चार्ज है बेटे वो है टू से मल्टीप्लाई, ठीक है, प्लस को मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा और यहां पर है टू नेगेटिव, तो टू नेगेटिव और टू पॉजिटिव चार्ज यहां पर आपको नजर आ रहा होगा। तो आपको इस बार डिवाइड करना पड़ेगा टू से, क्योंकि यहां पर जो चार्ज है वो बच्चे टू है, ओके। तो हम क्या करेंगे अभी, मॉलिक्यूलर मास को टू से डिवाइड करेंगे। सिमिलरली यहां पर थ्री, यहां पर थ्री पॉजिटिव और थ्री नेगेटिव चार्ज है, तो हम थ्री से डिवाइड कर देंगे। So in this way you can find out the, uh, formulas and, uh, equivalent weights. आगे बढ़ते हैं Redox की तरफ। Redox रिएक्शन का तो बेटा आपको पता ही होगा, ठीक है, क्योंकि हमें अभी जो नेक्स्ट निकालना है वो reducing agent और oxidizing agents का निकालना है इक्विवेलेंट वेट। तो बेटे Redox शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, एक रेड दूसरा ऑक्स। रेड का मतलब होता है रिडक्शन, ऑक्स का मतलब होता है ऑक्सीडेशन, ओके। रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों प्रोसेस जब होते हैं एक ही रिएक्शन में तो उसे Redox रिएक्शन कहा जाता है, ओके। अगर एडिशन हो रही है ऑक्सीजन की तो उसे ऑक्सीडेशन कहा जाएगा, और अगर रिमूवल हो रही है ऑक्सीजन की तो उसे रिडक्शन कहा जाएगा। अगर रिमूवल हो रही है हाइड्रोजन की तो फिर वो ऑक्सीडेशन, और अगर एडिशन हो रही है हाइड्रोजन की तो वो रिडक्शन। लेकिन ये कॉन्सेप्ट काफी पुराना हो चुका है, आजकल हम करते हैं electronic concept of oxidation and reduction. Oxidation का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और रिडक्शन का मतलब होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अगर कोई एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो वो ऑक्सीडाइज माना जाएगा, और अगर कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो वो, अ, रिडक्शन मतलब रिड्यूस्ड माना जाएगा।
An oxidation reduction reaction, जिसे हम प्यार से Redox रिएक्शन कहते हैं, is one in which one element loses electrons and other gains electrons. इसे याद रखने के लिए आप इस शेर को देखिए। शेर को कहा जाता है लियो, लियो गर मतलब टाइगर। ओके, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या निकलता है? लियो का मतलब है loss of electrons is called oxidation और जर मतलब gain of electrons is called reduction. तो यहाँ पर आप एक और तरीके से इसको याद रख सकते हैं, ऑयल और रिज। ऑयल का मतलब है oxidation is loss and reduction is gain. तो चलिए अब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट की तरफ थोड़ा देख लेते हैं। ऑक्सीजन की एडिशन ऑक्सीडेशन है, रिमूवल रिडक्शन है, हाइड्रोजन की रिमूवल ऑक्सीडेशन है और एडिशन रिडक्शन है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का लॉस ऑक्सीडेशन होगा और गेन रिडक्शन होगा, ये हमने भी जान लिया है। तो ऑक्सीडेशन का मतलब है addition of oxygen, removal of hydrogen या फिर loss of electrons. Similarly reduction का मतलब भी इससे उल्टा होगा। तो अब हम बात करते हैं equivalent weights of oxidizing and reducing agents. Equivalent weight of oxidizing agent अगर आपको निकालना है तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, मॉलिक्यूलर वेट लेना पड़ेगा oxidizing agent का और उसको डिवाइड करना पड़ेगा total number of electrons gained, कितने इलेक्ट्रॉन्स ने गेन किए। ओके, तो oxidizing agent वो होता है जिसकी खुद की रिडक्शन होती है। तो के एम एन ओ फोर को अगर मैं एसिडिक मीडियम में डालता हूं तो ये क्या करता है बेटा, इसकी पहले होती है प्लस सेवन, बाद में हो जाती है प्लस टू मैंगनीज की। तो इस केस में इसने पांच इलेक्ट्रॉन्स गेन किए, तो इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होगा दैट विल बी 158 और इसको हम 5 से डिवाइड कर देंगे एंड द आंसर इज 31.6। सिमिलरली के एम एन ओ फोर को अगर मैं बेसिक मीडियम में लेता हूं या न्यूट्रल में लेता हूं तो उस केस में बेटा ये प्लस सेवन से प्लस फोर हो रही है, मतलब तीन इलेक्ट्रॉन ये गेन कर रहा है। तो इसको मैं थ्री से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास आंसर बन के आएगा 52.6। उसके बाद अगर मैं इसको लेता हूं इन स्ट्रॉन्ग बेसिक मीडियम, तो स्ट्रॉन्ग बेसिक मीडियम में आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन ये गेन कर पा रहा है, तो इसको वन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 158 एज इटसेल्फ। ओके, तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। KMnO4 plus eight H positive plus five electrons हमें ये दे रहा है प्लस टू। ठीक है, तो इस तरह से ये रिएक्शन चलते हैं और आप देख पा रहे होंगे कि किस तरह से ये इलेक्ट्रॉन्स को गेन लूज करते हैं। इसी तरह से हमारे पास है equivalent weight of reducing agent, उसमें हमारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट, ठीक है, ये आ जाएगा नीचे। और निकालने के लिए वही method, reducing agent equivalent weight, ठीक है, ये हमारे पास मोहर सॉल्ट है, मोहर सॉल्ट एक reducing agent है और जब हम इसको देखते हैं तो बेटा ये कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है वो गेन लॉस नहीं करता, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन लूज करता है, तो उसके लिए हमारे पास वन से डिवाइड होगा and the answer is 392। Similarly H two C two O four dot water. तो ये क्या है बेटा हमारे पास, दिस इज ऑक्सैलिक एसिड। तो ऑक्सैलिक एसिड का मास है 126 और ये दो इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है, तो हमारे पास आ जाएगा ये 63। So in this way you can calculate the equivalent weights of these. Example number 5, KMnO4 functions as an oxidizing agent in neutral as well as basic solution. Then the half reaction is alkaline condition is represented as, उसका हाफ रिएक्शन आप इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Then equivalent weight of KMnO4 is, आप देख पा रहे होंगे कि KMnO4 के केस में यहाँ पर molecular weight of KMnO4 upon number of electrons involved in the reaction per mole of KMnO4। तो पर मोल उसके कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं बेटा देखेंगे तो molecular weight of KMnO4 को हम 3 से डिवाइड कर देंगे क्योंकि 3 इलेक्ट्रॉन ये गेन कर रहा है यहाँ पर, तो ये मेरे पास बन जाएगा 3 से डिवाइड करने पे 52.6। तो इस तरह से हम इसके आंसर्स निकाल सकते हैं। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं कुछ। हमारे पास क्वेश्चन है कि equivalent weight of calcium metal is. तो बेटा देखिए हमारे पास चार ऑप्शन है यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि जो कैल्शियम मेटल है उसका वेट होता कितना है, ठीक है। तो कैल्शियम का वेट होता है बेटे 40, ठीक है, और उसको मैं डिवाइड करूंगा किससे, उसकी वैलेंसी के साथ, क्योंकि ये एक एलिमेंट की बात कर रहा है तो एलिमेंट को वैलेंसी से डिवाइड करते हैं। तो मेरे पास आंसर आना चाहिए 20, तो 20 ऑप्शन में है, तो yes it is in the option. तो हमारा जो आंसर होगा that will be option D. तो बिल्कुल सही जवाब है। सॉल्यूशन इसका आपने देख लिया कि equivalent weight of calcium is equal to atomic weight upon valency वाला फॉर्मूला हमने लगाया और हमारा जो आंसर था that is 20। Next is the equivalent weight of H3PO4। H3PO4 के केस में इसकी जो, अ, बेसिसिटी होती है वो 3 होती है। तो अगर मैं इसका मॉलिक्यूलर मास निकालूं तो हमारे पास आंसर निकल करके आएगा किस तरह से, equivalent weight of H3PO4 is equals to molecular weight of H3PO4 upon basicity, और मॉलिक्यूलर वेट इसका निकल करके आता है 32.6। इस सारा सोल्व करने के बाद आपके पास ये आंसर आ जाएगा। Next is equivalent weight of Al2SO4 3 is. तो बेटा ये हमारे पास ऑप्शंस हैं, तो इसका आंसर आएगा 57। कैसे आएगा? इक्विवेलेंट वेट ऑफ, ये एक सॉल्ट है तो सॉल्ट को हम डिवाइड करते हैं टोटल चार्ज ऑन कैटाइन और एनाइन के साथ, और ऐसा करने पर 342 को आप डिवाइड करोगे 6 से and you will get 57 as the answer. Next is the equivalent weight of K2Cr2O7। ये एक reducing agent है, तो आप इसको भी कैसे डिवाइड करोगे, तो इसमें आ जाएगा हमारे पास molecular weight of K2Cr2O7 divided by change in oxidation state. तो जब आप इसको सॉल्व कर लोगे you will get 294/6 is equal to 49।
The equivalent weight of KMnO4 in neutral medium, neutral में ये एक oxidizing agent की तरह बिहेव करेगा और इसका मास निकलता है 52.6, ये हमने निकाल के देखा भी था। 158/3 is 52.6। H2SO4 plus NaOH, ये हमें देगा NaHSO4 plus water. In this reaction equivalent weight of acid, acid कौन सा बेटा है हमारे पास? H2SO4 है, और H2SO4 इस रिएक्शन में आप देख पा रहे होंगे कि सिर्फ एक ही H पॉजिटिव रिलीज कर रहा है, पूरी तरह से दूसरा वाला नहीं कर रहा है, ठीक है, क्योंकि जो H2SO4 था, जो H2SO4 था उसने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया और बना दिया HSO4 सिंगल नेगेटिव और एक H पॉजिटिव उसने रिलीज कर दिया। <coughs> अब इसके साथ आके क्या जुड़ गया? Na जुड़ गया, तो बन गया NaHCO4, H, O4, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास जो आंसर बनेगा बेटा वो क्या बनेगा? 98 ही बनना चाहिए। तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं। ऑप्शन है हमारे पास 98, तो 98 इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो किस तरह से इसको सॉल्व किया गया है, इसी तरह से। Oxidation नंबर कॉन्सेप्ट क्या है? Oxidation number is the charge acquired by an element in its compound. किसी कंपाउंड के अंदर घुसने के लिए एटम कितने इलेक्ट्रॉन गेन या लूज करता है उसे उसका Oxidation नंबर कहा जाता है। Oxidation नंबर जीरो भी हो सकता है और फ्रैक्शन में भी हो सकता है और इंटीजर भी हो सकता है। Oxidation number of an element is determined based on certain rules. इसके कुछ रूल्स हैं जिससे आप Oxidation नंबर निकालना सीख सकते हो। पहली बात कि अगर कोई एटम अपनी एलिमेंटल स्टेट में है, मतलब वो फ्री स्टेट में है, तो उसका Oxidation नंबर जीरो होगा, ठीक है। Oxidation number states of elements in O2, F2, Cl2, ये सभी अपनी एलिमेंटल स्टेट में है, तो इसलिए इनका एटॉमिक नंबर जीरो है, ठीक है। For simple ions oxidation state is equal to the charge on the ion. तो जितना किसी के ऊपर चार्ज होगा उतनी ही उसकी Oxidation स्टेट होगी। फॉर एग्जाम्पल एल्यूमिनियम का Oxidation number in AlCl3 is plus three और क्लोरीन का माइनस वन, ठीक है। और थर्ड रूल कहता है कि ऑक्सीजन की आमतौर पे Oxidation स्टेट माइनस टू होती है, ठीक है। कुछ एक्सेप्शंस भी हैं कि अगर ऑक्सीजन अपनी पेरोक्साइड फॉर्म में है तो उसकी Oxidation स्टेट माइनस वन होगी, ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास परऑक्साइड्स हैं, तो परऑक्साइड्स के केस में इसकी माइनस वन होती है और सुपर ऑक्साइड में इसकी माइनस वन, अ, बाई टू होती है, ठीक है। तो इस तरह की छोटी-छोटी चीजें हैं बेटा, इसको आपको पढ़ लेना है। फ्लोरीन के साथ हमेशा इसकी प्लस वन होती है ऑक्सीजन की, ठीक है। तो इस तरह से छोटी-छोटी चीजें हैं, ये आपको समझ आनी चाहिए। इसके भी एक्सेप्शंस हैं। When hydrogen consumes with metal, अगर हाइड्रोजन मेटल के साथ है तो माइनस वन, अगर हाइड्रोजन नॉन मेटल के साथ है तो प्लस वन। तो इस तरह की ये छोटी-छोटी चीजें हैं, ये आपको याद करनी पड़ेंगी। कैलकुलेशन कैसे करते हैं Oxidation स्टेट की? जैसे कि हमें बोल दिया कि आपको K two M N O four में Oxidation स्टेट फाइंड करनी है मैंगनीज की, तो के टू की तो प्लस वन हो जाएगी क्योंकि ये एक <coughs> अल्कली मेटल है, अल्कली मेटल प्लस वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये दो हैं, जिसकी कैलकुलेट करनी है उसको एक्स ले लीजिए और ऑक्सीजन की माइनस टू होती है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी कैलकुलेशन करते हैं। तो ये मेरे पास आ जाएगा two into one plus one into x plus four into minus two equal to zero and x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी प्लस सिक्स। ठीक है, तो इन दिस वे आप Oxidation नंबर भी निकाल सकते हैं। आप एक और एग्जांपल करते हैं, F E three O four में आपसे एफ ई की पूछ रहा है, तो एफ ई को आप एक्स ले लीजिए और ऑक्सीजन का माइनस टू हो जाएगा, ये बन जाएगा three x minus eight is equal to zero और एक्स की वैल्यू आ जाएगी एट अपॉन थ्री। ठीक है, तो if more than one atom of an element is present in a molecule then oxidation number is the average of the oxidation number of all the atoms in that element. Fractional charge indicates the average oxidation number. तो चलिए बेटा आज की, अ, जो नेक्स्ट एग्जांपल है उसको देखते हैं। H two S four O six, इस केस में आप अगर इसका स्ट्रक्चर बना के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऑक्सीजन अपने परऑक्साइड फॉर्म में भी है। तो दिस इज द 2.5, तो एवरेज इसका क्या निकलेगा 2.5, क्योंकि इसके स्ट्रक्चर के ऊपर बड़ा कुछ बच्चे डिपेंड करता है। ओके, आप देख पा रहे होंगे कि स्ट्रक्चर में कुछ ऑक्सीजन ऐसे हैं जो कि अपनी परऑक्साइड फॉर्म में है, तो ये स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हमारा इतना आंसर आ जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। देखते रहिए EducationPoint. Thank you very much, bye.